जब भी हम दुकान में टाइल चॉइस करने के लिए जाते हैं तो मेनली हमारे सामने दो ऑप्शंस होते हैं। पहला होता है Ceramic Tile और दूसरा ऑप्शन होता है Vitrified tile. इन दोनों ही टाइल के अपने अपने एडवांटेज होते हैं। अब टाइल सिलेक्ट करने का हमारा तरीका यह होता है कि जो टाइल की डिजाइन हमें अच्छी लगती है, जिसका प्राइस कम होता है, हम उसे सिलेक्ट कर लेते हैं। पर जहां तक बात आती है इन दोनों टाइल में से कौन सी टाइल आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगी, ये हम आज के वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को पूरा देखने का फायदा यह होगा कि आप अपने घर के लिए अच्छे डिजाइन की टाइल तो चॉइस कर लोगे, पर कौन से टाइप की टाइल है और उसके क्या एडवांटेज है ये पता होने के कारण आप अपने घर के लिए एक मजबूत टाइल का चुनाव कर सकते हो। तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए जानते हैं आखिर क्या फर्क होता है एक Ceramic Tile और Vitrified tile में। तो सबसे पहला फर्क आ जाता है इन दोनों ही टाइल को बनाने के तरीके में। तो सबसे पहले हम जानते हैं इनका कंपोजिशन क्या होता है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं Ceramic Tile की, तो Ceramic Tile जो है उसका जो कंपोजिशन है वो नेचुरल क्ले से किया जाता है। उसके बाद में इसका जो टेक्सचर होता है वो थोड़ा सा रफ होता है। अगर हम बात करते हैं Ceramic Tile की, तो Ceramic Tile का वाटर एब्जॉर्प्शन हाई होता है, यानी कि ये जो आप वाटर एब्जॉर्ब करती है वो थ्री से लेकर सेवन परसेंट तक जो है वो टाइल एब्जॉर्ब कर लेती है। अब हम बात करते हैं Vitrified tile की, तो Vitrified tile का जो कॉम्पोजिशन होता है उसमें सिर्फ चालीस परसेंट तक जो है वो क्ले होता है। उसके बाद में सिलिका, क्वार्ट्ज इस तरह का मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसके वाटर एब्जॉर्प्शन फैक्टर की बात करते हैं तो ये बहुत ही कम होता है, यानी कि पानी जो है ये अपने अंदर बहुत ही कम प्रमाण में खींचती है, यानी कि एक परसेंट से भी कम जो है इसका वाटर एब्जॉर्प्शन फैक्टर होता है। अगर हम बात करते हैं स्ट्रेंथ की, तो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ होती है आपके Vitrified tile में कंपेयर टू Ceramic Tile, क्योंकि Ceramic Tile का जो कॉम्पोजिशन है और तो और उसका जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा पोरस होता है, तो इस वजह से उसकी स्ट्रेंथ जो है Vitrified tile इतनी नहीं होती। अब अगले पॉइंट के बारे में बात करते हैं जो कि है स्क्रैच रेजिस्टेंट। जैसा कि हम जानते हैं जब हम डेली टाइल का इस्तेमाल करते हैं तो उसके ऊपर अच्छे खासे स्क्रैच आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर आपके काम में आती है Vitrified tile. ये जो Vitrified tile होती है ये स्क्रैच को अच्छे से रेजिस्ट करती है, यानी कि इसके ऊपर स्क्रैच जल्दी विजिबल नहीं होते हैं। उसी जगह पर अगर आप Ceramic Tile का इस्तेमाल करते हो तो Ceramic Tile के ऊपर जो स्क्रैच है वो जल्दी विजिबल होते हैं, यानी कि ये जो Ceramic Tile है ये Vitrified tile इतनी स्क्रैच रेजिस्टेंट नहीं होती है। तो ये पॉइंट जाता है Vitrified tile की तरफ। अगर हम बात करते हैं लुक की, तो Ceramic Tile का थोड़ा सा रफ लुक होता है, थोड़ा सा अर्दी लुक होता है, यानी कि नेचुरल लुक जो है आपको Ceramic Tile में दिखाई देता है। अगर हम बात करते हैं Vitrified tile की, तो Vitrified tile में आपको एक ग्लॉसी फिनिश मिलती है और तो और एक आर्टिफिशियल लुक जो है आपको Vitrified tile में मिल जाता है, यानी कि बहुत सारे पैटर्न जो है आपको Vitrified tile में अवेलेबल होते हैं। अब जब टाइल के ऊपर धूप गिरती है तो ऐसे वक्त में Ceramic Tile जो है वो जल्दी डल हो सकती है। Vitrified tile जो है धूप की वजह से इतनी ज्यादा डल नहीं होती। हालांकि जैसे कि आपको पता होगा कि पत्थर के ऊपर भी धूप गिरती है तो धूप का पत्थर के ऊपर भी असर होता है, तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा ही धूप गिर रही है और विट्रीफाइड पर भी कोई असर नहीं होगा। हालांकि Ceramic Tile जितना तो Vitrified tile पे नहीं होता। तो यहाँ पर भी पॉइंट आ जाता है आपके Vitrified tile की तरफ।
जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि Vitrified tile जो है वो अच्छी खासी ड्यूरेबल होती है, तो इसलिए हाई ट्रैफिक एरियाज में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि ऑफिस बिल्डिंग हुई या फिर घर हुई, ऐसी जगह पे जो है आप Vitrified tile का इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि Ceramic Tile को आपको ऐसी जगह रिकमेंड किया जाता है जहां पर बहुत ज्यादा ट्रैफिक वाला एरिया नहीं होता। बात करते हैं कॉस्ट, तो कॉस्ट ऐसा फैक्टर होता है, बहुत से लोग कॉस्ट के बारे में सोचते हैं। हालांकि Ceramic Tile जो है उनका कॉस्ट कम होता है, पच्चीस रुपए से लेके पचास रुपए तक जो है आपको Ceramic Tile मिल जाती है। और वहीं पर अगर हम बात करते हैं Vitrified tile की, तो Vitrified tile आपको पैंतीस रुपए से लेके पचपन रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से मिल सकती है। हालांकि रेट जो है इससे भी बहुत ज्यादा होते हैं, पर जनरल दुकान में जो हम टाइल लेने के लिए जाते हैं वहां पर लगभग आपको इस रेट के आसपास जो है वो टाइल मिल जाती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि रेट में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है, यानी कि Ceramic Tile जो है वो थोड़ी सी कम रेट में मिलती है आपको। तो अब हम जानते हैं कि आपके घर के लिए सबसे अच्छा विकल्प कौन सा होगा। अब जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि सभी पॉइंट जो है वो Vitrified tile की तरफ जाते हैं। हालांकि कॉस्ट का पॉइंट जो है वो Vitrified tile की तरफ नहीं जाता, परंतु कॉस्ट का इतना बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। हालांकि जैसे कि हमने ग्रेनाइट और टाइल में देखा था कि टाइल और ग्रेनाइट इनमें कॉस्ट का अच्छा खासा डिफरेंस होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्लाइट डिफरेंस है। पर जहां तक हम बात करते हैं Vitrified tile के एडवांटेज की, तो यहाँ पर Vitrified tile के एडवांटेज बहुत ज्यादा है। पहली चीज इसका कॉम्पोजिशन, जिस वजह से ये टाइल जो है बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होती है और तो और इसके ऊपर स्क्रैच का जल्दी असर नहीं होता। हाईली ट्रैफिक वाले एरिया में जो है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो ओवरऑल ऐसे सभी पॉइंट जो है वो जाते हैं आपके Vitrified tile की तरफ, तो इसीलिए Vitrified tile एक अच्छा विकल्प होगा आपके घर के फर्श के लिए। तो अब सवाल ये आ जाता है कि हम Ceramic Tile कहां पर यूज करें और कहां पर हमें Vitrified tile का इस्तेमाल करना चाहिए। तो जहां तक बात आती है आपके बाथरूम वाले एरिया में, जैसे कि वॉल टाइल के लिए आप Ceramic Tile का इस्तेमाल कर सकते हो। और जहां तक बात आती है आपके फ्लोरिंग, यानी कि लिविंग रूम की फर्श हुई या फिर बेडरूम का फर्श है, public places, office, restaurant, hotel, hospital, ऐसे सभी जगह पर आप जो है Vitrified tile का इस्तेमाल आराम के साथ कर सकते हो। तो आप अपने घर के लिए कौन सी टाइप की टाइल लगवाना पसंद करोगे, विट्रीफाइड या फिर सेरेमिक? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और आप अपने घर के लिए कौन सी कंपनी की टाइल लगवाना पसंद करोगे इसके बारे में भी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।